Hello friends, jyotish gyan mala channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह हम किसी व्यक्ति की हथेली से ये जान सकते हैं कि उसकी Love Marriage होगी या अरेंज। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें फ्रेंड्स, और लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए यहाँ पर पाम के ये दो पिक्चर दिखाई दे रहे हैं। पहले नंबर पे ये जो पाम आपको दिखाई दे रहा है, पाम का ये जो पहले नंबर पे पिक्चर है ये Love Marriage की तरफ संकेत कर रहा है, जबकि दूसरे नंबर पे ये वाला पाम जो है ये अरेंज मैरिज को दर्शा रहा है। सबसे पहले हम Love Marriage होगी या अरेंज मैरिज ये देखने के लिए हम सबसे पहले पाम में हृदय रेखा यानी कि हार्ट लाइन की स्थिति को देखते हैं, क्योंकि हार्ट लाइन जो होती है वो व्यक्ति के लव, इमोशन और उसकी फीलिंग्स क्या है उसके हार्ट में, ये सारी जानकारी हमें हार्ट लाइन से प्राप्त होती है। तो ये वाली जो लाइन आपको दिखाई दे रही है ये हार्ट लाइन होती है। अब यदि व्यक्ति की Love Marriage होती है तो ऐसे पाम में ये जो हार्ट लाइन होती है ये थोड़ी लंबी और थोड़ा कर्व लिए हुए यानी कि घुमाव लिए हुए ये इस तरीके से आगे बढ़ती हुई गुरु पर्वत तक पहुंच जाती है। या फिर ये लाइन कई बार ये इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर इन दोनों के नीचे यहाँ इस स्थान तक जाकर ये हार्ट लाइन यहाँ पर मिल जाती है इन दोनों उंगलियों के बीच में। तो इस तरीके से यदि हार्ट लाइन यहाँ गुरु पर्वत तक पहुंच जाती हो तो ये बहुत ही अच्छा संकेत होता है Love Marriage के लिए, क्योंकि गुरु जो होता है ये एक बहुत ही शुभ ग्रह होता है और हार्ट लाइन का यहाँ तक पहुंचना व्यक्ति के अंदर लव, इमोशन इस सब की बारे में अच्छी काफी इसके अंदर व्यक्ति के अंदर इसकी चाहतें रहती हैं और ऐसा व्यक्ति जो होता है वो अक्सर Love Marriage करता है और इनकी जो मैरिड लाइफ होती है वो काफी खुशहाल होती है। वहीं यदि हम ये देखें यहाँ अरेंज मैरिज वाले में, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हार्ट लाइन जो होती है वो थोड़ी छोटी होती है और थोड़ी स्ट्रेट होती है, है ना। इसमें घुमाव जो है वो थोड़ा कम होता है, घुमावदार नहीं होती है बल्कि थोड़ी सी स्ट्रेट होती है और ये मिडिल फिंगर के नीचे ही आकर यहाँ पर समाप्त हो जाती है अक्सर। और जैसे कि यहाँ पर आप ये देख रहे हैं, तो ऐसे लोग जो होते हैं जिनकी ये हार्ट लाइन थोड़ी छोटी और स्ट्रेट होती है, ऐसे लोग थोड़ा फ्रीडम पसंद करने वाले होते हैं और ये अपने ऊपर ज़्यादा ध्यान देते हैं, है ना, और सेल्फ ओरिएंटेड टाइप के ये होते हैं। और ऐसे व्यक्ति जो होते हैं अक्सर Love Marriage की अपेक्षा ये लोग जो हैं अरेंज मैरिज करते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स दूसरा साइन जो होता है वो ब्रेन लाइन को हम देखते हैं। तो ये वाली लाइन जो आपको दिखाई दे रही है ये ब्रेन लाइन है। तो लव मैरिज वाले हाथ में हम देखते हैं कि यदि ब्रेन लाइन जो है वो स्टार्टिंग से ही सेपरेट होकर चलती है लाइफ लाइन से अलग, ये वाली लाइन जो है लाइफ लाइन है और ये यहाँ से ये देखिए आप जो ब्रेन लाइन है वो लाइफ लाइन से थोड़ी सेपरेट होकर शुरू से ही चल रही है। तो इस तरह के जो लोग होते हैं वो थोड़े आउटगोइंग होते हैं, इंडिपेंडेंट पर्सनैलिटी होते हैं और ये अपने डिसीजन खुद ही लेना पसंद करते हैं, इसलिए ये अक्सर लव मैरिज करते हैं। वहीं फ्रेंड्स यदि ये ब्रेन लाइन जो है यहाँ पर आप देखिए अरेंज मैरिज में यहाँ पर स्टार्टिंग से ये जो है लाइफ लाइन से जुड़ी हुई निकलती है इस तरीके से, जैसे कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। तो इस तरह के जो लोग होते हैं वो थोड़े इंट्रोवर्ट होते हैं और अपनी फैमिली से काफ़ी जुड़े होते हैं और अक्सर फैमिली की पसंद से ही ये अरेंज मैरिज करना पसंद करते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स हम Marriage line को देखते हैं। लव मैरिज और अरेंज मैरिज को देखने के लिए हमें Marriage line को भी देखना चाहिए, जो कि ये लिटिल फिंगर के नीचे यहाँ पर बुध पर्वत कहलाता है। जो ये लिटिल फिंगर के नीचे वाला स्थान होता है इसे हम बुध पर्वत कहते हैं। तो बुध पर्वत पर यहाँ पर आड़ी रेखा के रूप में यहाँ पर Marriage line पाई जाती है। अब यदि हम ये लव मैरिज वाले हाथ में देखेंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे कि ये जो Marriage line होती है वो स्टार्टिंग में ही दो लाइनों से मिलकर बनती है। स्टार्टिंग में ये छोटी-छोटी दो लाइनों से मिलकर इस तरीके की बनती है और क्लियर और लंबी Marriage line होती है। तो इस तरीके की यदि है लंबी और क्लियर होके स्टार्टिंग में ये दो लाइनों से मिलकर बनी होती है तो ये हंड्रेड परसेंट लव मैरिज होने का संकेत करती है। और ऐसे लोग जो होते हैं वो अपने पार्टनर से काफ़ी खुश रहते हैं और हैप्पी मैरिड लाइफ जीते हैं। वहीं यदि Marriage line इस हम अरेंज मैरिज में देखेंगे यहाँ पर तो Marriage line जो होती है वो यदि थोड़ा कर्व लिए हुए हो, यानी कि वो थोड़ी सी झुककर यहाँ हार्ट लाइन की तरफ, ये वाली लाइन जो है ये हार्ट लाइन है, तो वो झुककर इस तरफ, तरफ हार्ट लाइन की तरफ चली जाती है। तो ऐसे लोग जो होते हैं उनका अपने लाइफ पार्टनर से अक्सर मतभेद रहता है और इस तरीके की जो लाइन जो है मैरिज की वो अक्सर अरेंज मैरिज की तरफ संकेत करती है। इसके अलावा फ्रेंड्स लव मैरिज और अरेंज मैरिज देखने के लिए हमें गुरु पर्वत, जो कि ये इंडेक्स फिंगर के नीचे वाला जो स्थान होता है, उभरा हुआ जो स्थान दिखाई देता है, इसे हम गुरु पर्वत कहते हैं। तो हमें इस स्थान को भी देखना चाहिए क्योंकि लव मैरिज वाले जो वाले जो पाम होते, पाम जो भी होते हैं अक्सर उसमें इस गुरु पर्वत के ऊपर यहाँ पर ये क्रॉस का साइन दिखाई देता है और ये गुरु पर्वत पे क्रॉस का साइन जो होता है बहुत ही शुभ साइन होता है और जो कि व्यक्ति को खुशहाल मैरिड लाइफ और उसको पसंदीदा लाइफ पार्टनर मिलने की तरफ संकेत करता है। तो इसलिए लव मैरिज वाले पाम के अंदर अक्सर हम देख, देखते हैं कि यहाँ पर गुरु पर्वत के ऊपर क्रॉस का साइन दिखाई देता है। इसी तरीके से शुक्र पर्वत जो है, लव मैरिज वाले पाम में हम शुक्र पर्वत के ऊपर भी अक्सर हमें स्क्वायर का साइन दिखाई देता है और ये भी व्यक्ति की लव मैरिज की तरफ संकेत करता है। ऐसे लोगों की अक्सर लव मैरिज होती है और उनके पार्टनर जो होते हैं वो काफ़ी उन, उनको सपोर्ट करते हैं और ऐसे लोग जो होते हैं काफ़ी खुशहाल वैवाहिक जीवन जो है वो जीते हैं। इसी तरह अरेंज मैरिज वाले पाम में हम अगर देखते हैं कि यहाँ पर भी क्रॉस या शुक्र पर्वत पर, गुरु पर्वत पर क्रॉस और या फिर शुक्र पर्वत पर स्क्वायर का साइन, इस तरीके का साइन यदि अरेंज मैरिज वाले पाम में भी हमें दिखाई दे जाए तो फिर इसका ये मतलब होता है कि व्यक्ति की भले ही अरेंज मैरिज हुई है लेकिन उसके बावजूद वह अपने लाइफ पार्टनर से बेहद प्रेम करने वाला होता है और उसका वैवाहिक जीवन अरेंज मैरिज होने के बावजूद भी काफी अच्छा होता है। तो फ्रेंड्स, ये तो थी कुछ जानकारी लव मैरिज या अरेंज मैरिज से संबंधित। यदि आपकी हथेली में भी इस तरह के चिन्ह हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को फ्रेंड्स लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को ज्योतिष, हस्तरेखा और वास्तु से संबंधित जानकारियों के लिए सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.